Special tax saving investment scheme series की इस वीडियो में चलिए बातें कर लेते हैं आज NSC यानी कि National Saving Certificate scheme के बारे में। एक ऐसी इन्वेस्टमेंट स्कीम जहां पर इन्वेस्टमेंट तो हम एक ही बार करते हैं, लेकिन जो टैक्स की रिबेट है हम अक्रॉस पूरी की पूरी टेन्योर यानी कि पाँच सालों तक हम अलग अलग तरह से अवेल कर सकते हैं। कैसे, आज की वीडियो में इसी के बारे में मैं आपको समझाने वाला हूँ। एक डिटेल एनालिसिस आपको करके दिखाने वाला हूँ, जिसके बाद अगर आप NSC के NSC scheme में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं तो अभी आपको ये डिसाइड करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट करना वाकई में प्रॉफिटेबल है या फिर नहीं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिराज और आपका स्वागत है मेरे चैनल birajkibaatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। National Saving Certificate एक ऐसी स्कीम है जिसको एक्सक्लूसिवली हम Post Office पर जाकर ही खुलवा सकते हैं। मतलब ये एक ऐसी स्कीम है जो Post Office एक्सक्लूसिव स्कीम के तौर पर हम इसे कह सकते हैं। इसको हम किसी भी बैंक या फिर किसी भी दूसरे संस्था में जाकर ओपन नहीं करवा सकते, सिर्फ और सिर्फ Post Office पर ही हम NSC scheme को परचेस कर सकते हैं। अब ये जो Post Office की NSC scheme होती है, इसको कोई भी व्यक्ति अगर चाहे तो सिंगल अपने नाम पर भी खुलवा सकता है या फिर अपने किसी भी फैमिली मेम्बर के साथ जोड़कर यानी कि joint account के तौर पर भी खुलवा सकते हैं। माइनर 10 साल से ऊपर अगर है तो माइनर के नाम पर भी खुलवाया जा सकता है इस अकाउंट को, लेकिन माइनर के नाम पर खुलवाने पर टैक्स की रिबेट हमें नहीं मिलती है। अब ये जो Post Office की NSC scheme है, इसकी अगर हम Interest rate की बातें करें तो एट प्रेजेंट 7.70% Interest rate दिया जा रहा है और जो Interest rate है एवरी क्वार्टर इसे Government of India review करती है, कभी बढ़ती है कभी घटती है तो कभी इसे सेम ही रखा जाता है। लेकिन जिस भी Interest rate पर हम इस स्कीम में इन्वेस्ट करेंगे अक्रॉस पूरी की पूरी टेन ईयर जो Interest rate है वो सेम ही रहेगी। अब टेन ईयर की अगर हम बातें करें, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, Post Office की NSC scheme की टेन ईयर होती है पाँच सालों की। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रखा गया है एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। लेकिन टैक्स की rebate up to rupees one point five lakh ही हमें मिलती है Post Office की NSC scheme में। अब अगर हम टैक्स की फीचर्स की बातें करें, क्योंकि NSC scheme एक ऐसी स्कीम है जिसको टैक्स को बचाने के लिए ही लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं, तो जो टैक्स की फीचर है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सक्लूसिव है NSC scheme में। अब जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, जो ये NSC scheme है जहां पर हम जो भी पैसे इन्वेस्ट करेंगे अप टू रुपीज़ 1.5 lakh tax की रिबेट हमें मिल जाती है अंडर 80C। लेकिन जो उसके बाद जो नेक्स्ट ईयर है वहां पर जो भी पैसे हमने इन्वेस्ट कर दिए हैं उन पैसों पर जो भी हमें इंटरेस्ट मिलती है उस इंटरेस्ट अमाउंट पर भी हमें अंडर 80C tax की रिबेट मिल जाती है फ्रॉम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर। मतलब से मैंने एक लाख रुपए NSC scheme में इन्वेस्ट कर दिया है। अब इस NSC scheme में 7.70% के हिसाब से मुझे जो एक फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद जो इंटरेस्ट मिलेगी वो मिलेगी से मुझे 7.70% के हिसाब से सात हज़ार सात सौ रुपये। तो ये जो 7,700 रुपीज़ मुझे नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में इंटरेस्ट मिलेगी एट द टाइम जब भी फाइनेंशियल ईयर शुरू होगी, तो ये जो 7,700 है उस नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में भी मुझे इस इन्वेस्टमेंट जो ये इंटरेस्ट अमाउंट है उसको दिखाकर हम उस इंटरेस्ट अमाउंट पर टैक्स की रिबेट ले सकते हैं। मतलब जब भी हम नेक्स्ट ईयर अपने टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे तो seven thousand seven hundred under eighty C के तौर पर हम दिखाकर टैक्स की रिबेट फुल इंटरेस्ट अमाउंट पर ले सकते हैं। और ये पूरी की पूरी टेन ईयर में चलती रहेगी। मतलब उसके बाद जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर है उस पर जो भी हमें इंटरेस्ट अमाउंट मिलेगी उसको दिखाकर हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ले सकते हैं। तो ये पूरे की पूरी जो अगले चार साल है उस अगले चार सालों तक हम ले सकते हैं। तो इसलिए ये जो NSC scheme है, ये NSC scheme काफ़ी ज़्यादा मतलब एक्सक्लूसिव हो जाती है, काफ़ी ज़्यादा अलग हो जाती है किसी भी अन्य टैक्स सेविंग इन्वेस्टमेंट स्कीम में, क्योंकि कोई भी ऐसा स्कीम नहीं है जहां पर ये फीचर आपको मिल जाती है। बहुत सारे ऐसे स्कीम है जहां पर आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर आपको टैक्स की रिबेट मिल जाती है। आपकी जैसे कि पीपीएफ अकाउंट होती है जहां पर किसी प्रकार की टैक्स काटी ही नहीं जाती है, लेकिन इंटरेस्ट अमाउंट पर जो टैक्स की रिबेट है वो सिर्फ और सिर्फ हमें NSC scheme में ही मिल जाती है। अब ये जो NSC scheme है इसको हम प्रीमेच्योरली क्लोज किसी भी सिचुएशन में नहीं कर सकते। हाँ, अंडर अगर डेथ हो जाती है जो पॉलिसी होल्डर है, जो इन्वेस्टर है उनकी, तो उस सिचुएशन में प्रीमेच्योर क्लोज हो सकता है, लेकिन जो नॉर्मल सिचुएशन है उस सिचुएशन में जो ये Post Office की NSC scheme है उसको हम बीच में नहीं तोड़वा सकते। तो मेनली यही है Post Office की NSC यानी कि National Savings Certificate. तो अगर हम बातें करें इस स्कीम की तो एक अच्छी खासी इंटरेस्ट रेट के साथ साथ जो टैक्स की फीचर हमें मिल जाती है, टैक्स रिबेट की फीचर हमें मिल जाती है, तो उसके हिसाब से अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसको टैक्स बचाना है, कटने से बचाना है और अच्छी खासी इंटरेस्ट भी जिसको अपने इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर चाहिए, सेफ इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर चाहिए, तो उसके हिसाब से तो ये NSC scheme काफ़ी ज़्यादा फिट बैठती है आपकी इन्वेस्टमेंट प्रोस्पेक्ट को अगर हम ध्यान में रखें तो। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.